संयुक्त किसान मोर्चा गैर राजनीतिक ने 13 फरवरी को Delhi चलो का नारा दिया है और जिस तरह से उनकी मांगे हैं उनको लेकर जो है उन्होंने आह्वान किया है कि Delhi जाएंगे और धरने पर बैठेंगे। लेकिन उससे पहले केंद्र सरकार ने बातचीत जो है वो जारी रखी है। पहले भी बातचीत हुई थी, तीन केंद्रीय मंत्री चंडीगढ़ आए थे और उसके बाद आज शाम को पाँच बजे जो है दोबारा मीटिंग होने जा रही है किसानों के साथ। लेकिन किसानों का साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह से जो हरियाणा सरकार बैरिकेटिंग कर रही है Punjab के किसानों को Delhi जाने से, उसको लेकर कहीं ना कहीं वो नाराज भी हैं। और अभी हम जो Shambhu Border है वहाँ मौजूद हैं और आप यहाँ पर सबसे पहले मैं तस्वीरें यहाँ पर देखिए आप, किसानों को रोकने के लिए यहाँ पर जो है वो कीलें लगाई गई हैं और ये कीलें जो हैं ये लोहे की कीलें हैं ताकि किसान जो हैं वो Delhi ना जा सके। वहीं पर अगर दूसरी तरफ की मैं आपको तस्वीरें यहाँ पर दिखाऊं तो आप देखिए यहाँ पर कंटीली तारें जो है वो यहाँ पर लगाई जा रही हैं और Punjab के किसानों को जो रोकने के लिए जो है ये इस तरह का प्रबंध जो है जो Punjab अंबाला Delhi नेशनल हाईवे है वहाँ पर किया जा रहा है। और डेढ़ सौ से ज़्यादा इस तरह के जो बैरिकेड्स हैं वो जगह जगह जो हैं वो लगाए गए हैं। वहीं पर अगर हरियाणा की बात करें तो चौंसठ जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं वो हरियाणा में तैनात की गई है, जिसमें बीएसएफ और सीआरपीएफ भी है। आप तस्वीरों में देखेंगे यहाँ पर कि जो पैरामिलिट्री फोर्सेस है वो यहाँ पर आपको दिखेगी और पूरा प्रशासन अमला जो है वो हरियाणा का Punjab के किसानों को रोकने के लिए यहाँ पर लगा हुआ है। ऐसा लगता है जैसे भारत और पाकिस्तान के जो बॉर्डर हैं उस तरह की तस्वीरें जो है यहाँ पर हैं। इस तरह की अगर दूसरी तरफ मैं तस्वीरें आपको यहाँ पर दिखाऊं, मेरे पीछे अगर आप तस्वीरें यहाँ पर देखेंगे तो आपको पीछे जो नज़र आएगा ये Punjab है। आप इस तरफ से जो गाड़ियाँ यहाँ से आती हैं ये Punjab है और इस तरफ हरियाणा है। लेकिन जो पुल है Shambhu Border का जो पुल है ये दो पुल हैं और यहाँ पर दोनों तरफ जो है वो बैरिकेटिंग की गई है। एक ही तस्वीरें आपने देखी, अब दूसरी तस्वीरें आप देखिए यहाँ पर लगातार जो है वो बड़े-बड़े जो सीमेंट के पिलर्स हैं वो रास्ते में लगाए जा रहे हैं। और आपको इस पुल पे अगर जहां तक आपकी नज़र जाएगी आपको पुलिस फोर्स और पैरामिलिट्री फोर्सेस जो है वो नज़र आएगी। जो वाटर कैनन है या फिर जो आंसू गैस के जो गोले दागे जाते हैं वो गाड़ियां यहां पर आपको नज़र आएगी। पूरी जगह आप तस्वीरें देखिए, जहां पर भी आपको नज़र जाती है आपको पैरामिलिट्री फोर्सेस जो है वो नज़र आएगी। वहीं पर अगर आप नीचे देखिए जो नदी बह रही है और नदी को भी जो है वो कहीं बीच में से खोदा गया है। आप देखिए जगह जगह जो है वो यहाँ पर खोदा गया है ताकि जो किसान हैं जो दस हज़ार ट्रैक्टर्स लेकर जो है Delhi जाने की बात कर रहे हैं वो इस बॉर्डर को क्रॉस ना कर पाएँ, उसके लिए जगह जगह से जो है ये खुदाई यहाँ पर की गई है। तो कड़े इंतज़ाम जो हैं वो हरियाणा सरकार ने यहाँ पर किए हैं। और जिस तरह से जो हरियाणा सरकार के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि जिस तरह से जो किसान अपनी मांगे मान रहे हैं वो लोकतांत्रिक नहीं है। वहीं पर Punjab के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने कहा कि हरियाणा ने अपने इलाके में ऐसे बैरिकेटिंग की है जैसे भारत और पाकिस्तान के बीच में जो बैरिकेटिंग होती है। तो आ, वार्तालाप का दौर जो है वो जारी है। आज शाम पाँच बजे मीटिंग भी होगी और जिस तरह से जो पिछली मीटिंग हुई थी उसमें किसानों ने कहा था कि अच्छे माहौल में ये मीटिंग हुई है, लेकिन जो उनकी मांगे हैं, चाहे वो स्वामीनाथन रिपोर्ट को लागू करने की बात हो या फिर किसान मजदूर मोर्चों की जो कर्ज हैं उनको माफ़ करने की बात हो या फिर जो दूसरी मांगे हैं उनको लेकर उनका साफ तौर पर कहना है कि सरकार सीधी सीधी बात करे। अब देखना होगा कि आज शाम को मीटिंग होती है तो उससे पहले क्या होता है। लेकिन ये तरह का जो नज़ारा है, ये जो Punjab से हरियाणा के चाहे डबवाली वाला बॉर्डर हो या फिर दूसरा बॉर्डर हो, वहाँ पर इस तरह की बैरिकेटिंग जो है वो चारों तरफ यहाँ पर की गई है। तो आप देखिए कि किस तरह की जो बैरिकेटिंग है यहाँ पर की है। हालांकि कल रात को जो है वो यहाँ पर जो आंसू गैस, जो टीयर गैसेस है, उसकी भी प्रैक्टिस जो है वो हरियाणा सरकार की जो पुलिस है उन्होंने यहाँ पर की है। तो कड़े इंतज़ाम यहाँ पर किए हैं, लेकिन किसानों का साफ तौर पर कहना है कि अगर केंद्र सरकार के साथ ये बातचीत जो वार्ता है अगर विफल होती है तो वो Delhi जाएंगे और Delhi चलो का नारा जो है इसलिए दिया जा रहा है। और Punjab भर में जितनी भी ट्रैक्टर ट्रॉलियां हैं, अपना राशन जो है वो किसानों ने भरना शुरू कर दिया है और उनका कहना है कि पक्का मोर्चा जो है हम जो Delhi बॉर्डर पर या Delhi में लगाएंगे। अब देखना होगा कि आज शाम की जो बातचीत होती है उसमें क्या नतीजा निकलता है, क्या जो केंद्र सरकार के जो मंत्री हैं किसानों की मांगों को मानते हैं या फिर एक बार जिस तरह से कुछ साल पहले आंदोलन हुआ था किसानी आंदोलन, क्या एक बार फिर वो देखने को मिलेगा। अभी हम Shambhu Border में हैं और ये Shambhu Border उस आंदोलन का गवाह है जब पिछली बार किसानों ने Delhi मार्च किया था। इसी Shambhu Border पर हरियाणा पुलिस ने उन्हें रोकने का प्रयास किया था, लेकिन वो विफल रही थी। लेकिन इस बार किसानों ने जिस तरह से Delhi मार्च की बात की है और हरियाणा सरकार ने पुख्ता इंतजाम किए हैं। आप देख सकते हैं तस्वीरों में यहाँ पर बड़ी मशीन लगाकर जो है सीमेंट के बैरिकेड्स जो हैं वो यहाँ पर लगाए जा रहे हैं। और जिस तरह से जो किसानों का कहना है कि अगर केंद्र सरकार ने उनकी बात नहीं मानी तो वो Delhi कूच करेंगे। साथ में जिस तरह से तैयारियां हैं वो लगातार किसान जो हैं वो कर रहे हैं और दो महीने का राशन जो है अपने साथ लेकर जो है वो चलने की बात यहाँ पर कर रहे हैं। आप देखिए यहाँ पर कि इस पुल पर जो Shambhu Border का ये पुल है, Punjab हरियाणा का ये बॉर्डर है और यहीं पर बैरिकेटिंग जो है वो की गई है। पूरे Punjab भर में जितने भी Punjab से हरियाणा जाने वाले रास्ते हैं वहां पर इस तरह की बैरिकेटिंग जो है वो की गई है। Punjab के किसानों का कहना है कि दस हज़ार ट्रैक्टर जो हैं वो Delhi जाएंगे और अब हरियाणा सरकार का कहना है कि जो जिस तरह से Delhi जाने की बात Punjab के किसान कर रहे हैं वो लोकतांत्रिक नहीं है। लेकिन किसानों का कहना है कि जब तक उनकी बात, जो उनकी मांगे हैं उनको नहीं माना जाता है तो वो Delhi जाकर ही मानेंगे। और वहीं पर हरियाणा सरकार ने चौंसठ जो है वो पैरामिलिट्री फोर्सेस जो है वो लगाई गई है, जिसमें बीएसएफ और सीआरपीएफ जो है वो उसमें शामिल है। साथ ही कई बैरिकेटिंग्स जो है की गई है। जो दिल्ली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे है या Punjab को जोड़ने वाले हाईवेज़ हैं उनको भी डाइवर्ट यहाँ पर किया गया है और एडवाइजरी जो है वो हरियाणा सरकार ने भी जारी की है। तो कहीं ना कहीं जिस तरह से जो किसान है वो Delhi जाने पर अड़े हुए हैं, अगर उनकी मांगें नहीं मानी जाती है, लेकिन आज शाम को मीटिंग है और उससे पहले जो बॉर्डर्स हैं Punjab हरियाणा के, वहाँ पर सख्त बैरिकेटिंग जो की गई है। खासकर जो सीमेंट के बड़े बड़े पिलर यहाँ पर लगाए जा रहे हैं और जो नुकीली कीलें हैं वो यहाँ पर लगाए जा रहे हैं ताकि किसान जो है वो आगे ना बढ़े। लेकिन जिस तरह किसानों का कहना है कि हरियाणा सरकार जो है वो ठीक नहीं कर रही है और Delhi जाना जो है वो अपनी मांगों को लेकर जा रहे हैं, ना कि वो किसी और वजह से जा रहे हैं। तो अब देखना होगा कि आज शाम की मीटिंग में क्या कुछ निकल कर आता है और जिस तरह से जो बैरिकेटिंग जो की जा रही है वो सख्त बैरिकेटिंग जो है पूरे हरियाणा में की जा रही है। और अब शाम की मीटिंग का इंतज़ार किसानों को भी है और सभी को है कि उसमें क्या नतीजा जो है वो निकल कर आता है, क्या किसान जो है वो केंद्र सरकार की बात मानते हैं या फिर जिस तरह से उन्होंने Delhi चलो का जो नारा दिया है उस पर वो कायम रहते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ Vishal Thakur, news nation, Shambhu border, Punjab, Haryana.